ऑफ स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। टॉपिक हमारे जो चल रहे हैं, आप जानते हैं Case Study बेस्ड टॉपिक्स हमारे रन कराए जा रहे हैं। आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Threedimensionalgeometry। ये mathematics के लिए रन हो रहे हैं और यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि casestudy जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इंट्रोडक्टरी वीडियो भी आप देख लेंगे और मैं हर वीडियो में इस बात को मेंशन भी कर रहा हूँ कि जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं 2023 के लिए, उसमें याद रखेंगे कि हमारे पास किसी भी पैटर्न पर हमको नहीं मिलने वाले हैं एमसीक्यू। हमारे पास जो पैटर्न होगा ये हमको MCQ बेस्ड casestudy नहीं मिलेंगे। जो हमारा पैटर्न होगा वो पैटर्न हमारा रन कराया जाएगा one plus one plus two marks. Case study 2 के लिए पैटर्न होगा one plus one plus one plus two marks और casestudy 3 के लिए पैटर्न होगा टू प्लस टू मार्क्स। ये लीनियर बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और आपको सॉल्व करना होगा, आपको एमसीक्यू नहीं मिलेंगे और इस तरह से आपके कवर होंगे टोटल 12 मार्क्स। फिलहाल मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं जो आपको रन करा रहा हूँ casestudy, वो असल में CBSE क्वेश्चन बैंक के थ्रू मैं रन करा रहा हूँ। तो इंट्रोडक्टरी वीडियो आप देखेंगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से CBSE क्वेश्चन बैंक हम डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आज की क्लास में शुरू करते हैं threedimensionalgeometry बेस्ड क्वेश्चंस। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो CBSE क्वेश्चन बैंक में नहीं है, लेकिन जितने भी क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। The equation of motion of the missile are x equals to 3t, y equals to minus 4t and z equals to t, where the time t is given in second and the distance is measured in kilometers. What is the path of the missile? तो ठीक है, मिसाइल का मुझे पाथ बताना है। हम लोग जानते हैं x इक्वल हमको दिया जा रहा है 3t। यहाँ से अगर हम t की वैल्यू जनरेट करते हैं तो ये इक्वेट करके देता है t equals to x by three. After then y equals to minus four t. अगर हम इसको इक्वेट करते हैं तो t की वैल्यू हमको देखने को मिलती है माइनस का, इसको निगेटिव साइन नीचे ले लिया, और तीसरे में आपको मिल रहा है z equals to t। अगर t की वैल्यू हम जनरेट करें तो t equals to z upon one. अगर इन तीनों को हम कंप्रेस कर देते हैं तो इन तीनों को कंप्रेस कर देने पर हमको इक्वेशन देखने को मिलती है x upon three equals to y upon minus four equals to z upon one. और इस तरह से अगर हम इस इक्वेशन को ध्यान से देखें तो ये काफ़ी हद तक इक्वेशन टैली हो पा रही है। X minus x one upon a equals to y minus y one upon b equals to z minus z one upon c। और ये जो है ये है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, ये है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, ये है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन। चलिए हमें हमारा शायद आंसर मिल चुका है। We have to find out correct option equation of straight line. अब देखो जो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है उसमें क्या है कि आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, हालांकि सॉल्व तो हमें करना ही पड़ा है, तो हमने यहाँ से ऑप्शन टिक कर दिया। अदरवाइज अगर आपको सीधे एग्जाम में मिलता है तो आपको ये फोर क्वेश्चंस नहीं मिलने वाले हैं, आपको सॉरी फोर ऑप्शंस नहीं मिलने वाले हैं, आपको सिंपली इक्वेशन को इसी पैटर्न पर सिंप्लीफाई करना है। By first and second and third तीनों को कंप्रेस करके आप सीधे ये आंसर बताएंगे और बताएंगे the path of the missile is equation of straight line. Second equation of motion फिर वही है, पूछ रहा है following lies on the path of the missile. भैया जो भी पॉइंट हमारी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा वही पॉइंट जो है वो लाई कर रहा है। अब जैसे ये question MCQ actually pure MCQ based question है, इसको हम सोचें कि आ, मतलब आ, इसको सिंप्लीफाई कर लें तो नहीं हो सकता है, मतलब ये एमसीक्यू बेस्ड ही क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी बता देते हैं। हमारे पास जो इक्वेशन है ये वो x upon three equals to y upon minus four. हमारे पास इक्वेशन बन रही है x upon three equals to y upon minus four equals to z upon one. अब ये जो हमारे पास इक्वेशन है, इस इक्वेशन को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। हम देखेंगे कि कौन सी इक्वेशन सेटिस्फाई हो पा रही है, मीन्स कौन सा पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देगा। अगर हम सिक्स एट टू रख देते हैं, सपोज करो हमने x की जगह पर सिक्स रखा, y की जगह पर एट रखा और z की जगह पर टू रखा, क्या ये तीनों बैलेंस हैं? तो थ्री टू जा six, then we get the four two जा एट। अब अगर हम इसको ध्यान से देखते हैं तो हमको देखने को मिलता है two equals to minus two equals to two, जो कि असल में बराबर नहीं है, यानी इक्वल नहीं है, क्योंकि two does not equals to minus two. तो कुल मिलाकर के ये हमारा फेल हो जाता है। अगर हम ऑप्शन बी को देखते हैं तो ये वाला पॉजिटिव कर देगा, लेकिन ये वाला फिर नेगेटिव कर देगा, क्योंकि इसके पास नेगेटिव साइन है, जबकि यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो नेगेटिव साइन हमारे पास नहीं है। ऑप्शन सी सेटिस्फाई कर देगा, then option C is correct. और इसको रख करके भी दिखा देते हैं। यहाँ पर आपने रखा तो six upon three equals to minus eight upon minus four equals to two upon two upon one. तो ये x की जगह पर हमने क्या रख दिया है, सिक्स रख दिया है, ये x की जगह पर रखा, ये y की जगह पर रखा, ये z की जगह पर रखा और ये सब उठाया और इस गिवन इक्वेशन में रख दिया है। ये इक्वेशन हमने कहाँ से गेन की हुई है, इसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये हम लोगों ने ऑलरेडी जनरेट कर लिया था क्वेश्चन नंबर वन में। फिलहाल जैसे ही हमने इसको सिंप्लीफाई किया तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ से फोर टू जा एट और वन टू जा टू, तो कुल मिलाकर के two equals to two equals to two, then option C is correct. Next question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। At what distance will the rocket be from the starting point zero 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 in five second. कुल मिलाकर के फाइव सेकेंड के बाद आपसे पूछ रहा है कि उसने कितने डिस्टेंस चेस कर ली है। तो t equals to five second का मतलब क्या हुआ कि that t equals to five, ये हमको गिवन किया जा रहा है। अगर ये गिवन किया जा रहा है तो एक्स वाई और जेड की वैल्यूज हम लोग निकाल सकते हैं। X equals to three t हमको गिवन किया जा रहा है, we have to put simply t equals to five, then x equal three into five and get the fifteen.
After then y is to minus four t, then y is to minus four, what is the value of t is five four जा माइनस का twenty, and z is to, uh, this is known as the t, then z is to what is the value of t, t is known as, uh, 5, then we get the 5, z is to 5। अब अगर हम ध्यान से देखें तो हम हमारे पास जो पॉइंट हमको मिल रहा है 15 माइनस 20 और 5, ये हमको पॉइंट मिल रहा है। और पूछ रहा है कि डिस्टेंस ओरिजिन से कितनी डिस्टेंस चेज की है। डिस्टेंस के लिए मुझे लगता है शायद आप फॉर्मूला जानते हैं, x two minus x one का whole square plus y two minus whole square है, y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। अब ये जो हमारे पास विद अंडर रूट, ये जो हमारे पास आ रहा है ये डी इक्वल्स टू है, ये हो जाता है एक्स वन, ये हो जाता है वाई वन, ये हो जाता है जेड वन, ये हो जाता है एक्स टू, ये हो जाता है वाई टू और ये हो जाता है जेड टू। तो x two minus x one मतलब फिफ्टीन माइनस ज़ीरो, हालांकि ज़ीरो लिखने का कोई मीनिंग नहीं है लेकिन तब भी मैं आपको बता देता हूँ सॉल्व करके। और z two z five minus zero ये आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ से fifteen square plus minus twenty square plus five square, यहाँ से हमको कुछ देखने को मिल रहा है और हमको देखने को मिल रहा है five fifteen, two twenty five plus four hundred plus twenty five. तो कुल मिलाकर के यहाँ से जो हमको देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है two, two hundred fifty plus four hundred, then we get this six hundred fifty, then option B is correct, यानी under root six, six hundred fifty kilometre. अब देखो ये क्वेश्चन अगर आएगा तो आपको चार ऑप्शन नहीं दिए जाएंगे, आपको सिंपली ये डिस्टेंस जनरेट करना है और आपको बता देना है that the correct answer is six hundred fifty kilometre. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 4, if the position of the rocket at a certain instant of the time this, then what will be the height of the rocket from the ground. अच्छा, किसी टाइम पर, अ, मतलब रॉकेट की जो पोजीशन है, समझने का प्रयास करेंगे, किसी टाइम पीरियड पर जो रॉकेट की पोजीशन है वो जा रही है फाइव माइनस एट और टेन, ठीक है। अब वो पूछ रहा है कि अगर the ground is considered as the X Y ground, चलो ठीक है, हमने क्या किया, ये, ये और ये, ये एक्स एक्सेस हो गया, ये वाई एक्सेस हो गया, ये जेड एक्सेस हो गया। ये जो है ये हिस्सा ग्राउंड है, ये आपको बताया जा रहा है कि ये क्या है, ये ग्राउंड है।
अब रॉकेट की जो ग्राउंड से डिस्टेंस है वो एक्चुअली हमसे ये डिस्टेंस पूछ रहा है। ये देखो, ये आप देख रहे हैं ना, ये आप देख रहे हैं, ये डिस्टेंस, ये, ये इस डिस्टेंस को वो कंसीडर करवा रहे हैं, जो कि अभी आपको देखने को मिल रही होगी। एक डार्क ब्लू लाइन मैंने क्रिएट कर दिया है, ठीक है। तो ये पॉइंट अगर यहाँ पर होता, एक्स वाई प्लेन से पूछ रहे हैं, इसको थोड़ा सा और नीचे लेकर के आओ। अगर यही पॉइंट एक्स वाई प्लेन पर होता, अगर ये पॉइंट एक्स वाई प्लेन पर होता तो इसके अंदर एक्स होता, वाई होता, क्या जेड का कोऑर्डिनेट होता? आपका जवाब होगा सर नहीं होता, because the point lies on the X Y plane. तो ठीक है, दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे तो हमको पता चल जाएगा। हालाँकि अगर हम देखें तो 5 दोनों में कॉमन है, माइनस एट दोनों में कॉमन है, यहाँ 0 है, यहाँ 10 है, तो मतलब जेड एक्सेस पर कितने, अ, किलोमीटर रन किया है, तो कुल मिलाकर के कितनी हाइट उसने चेस की, 10 किलोमीटर की हाइट चेस की। फिर भी अगर मन नहीं मानता है तो आप डिस्टेंस फॉर्मूला पीछे मैं आपको बता करके आया हूँ, आप डिस्टेंस फॉर्मूला लगा सकते हैं, D equals to five minus five square plus minus eight minus minus eight square plus zero minus ten square, और यहाँ पर लग जाता है क्या, स्क्वायर रूट। अभी आपको क्या करना है, फाइव माइनस फाइव मतलब ज़ीरो का स्क्वायर प्लस एट माइनस एट मतलब ज़ीरो का स्क्वायर प्लस यहाँ से मिल जाता है 100। आप जानते हैं कि जब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो कुल मिलाकर के under root hundred, finally we get the 10। तो option D is correct and the last question कुछ है नहीं, तो कुल मिलाकर के आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। साथ ही साथ जो भी लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, thank you so much for the appreciation of my teaching, और, अ, परेशान नहीं होंगे, एमसीक्यू भी हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching.